कांग्रेस के मुखिया डांस के गजब दीवाने हैं और मुखिया का डांस वायरल होता है वीडियो जोरदार का, ऐसे में वो कहीं भी डांस करने से नहीं चूकते। चर्चा क्या कर दी कांग्रेस के लोगों ने, लेकिन उस डांस को भुनाया है रविंद्र सिंह भाटी ने अपनी सभा में जनता को संबोधित करते हुए, और डांस में अचरक, अचरक कहते हैं गमछे को, जो कि मुस्लिम समुदाय की पहचान है बाड़मेर इलाके में। रविंद्र सिंह भाटी ने इस अचरक पे सवाल उठाए हैं। जिस तरह से गोविंद सिंह डोटासरा ने अचरक को लहराया है, उसे विवादित और आपत्तिजनक बताते हुए रविंद्र सिंह भाटी ने एक पॉलिटिकल गुगली डाल दी है और उस गुगली का क्या असर पड़ेगा उस पर आज चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। एक गमछा क्या वोट झड़का सकता है, बात बड़ी है, क्योंकि रविंद्र सिंह भाटी एक हैंडपंप के बेस पे अगर चुनाव लड़ सकते हैं, दो हैंडपंप उन्हें दिए गए थे और उन्हें उनकी राजनीतिक औकात दिखाने की कोशिश जब की गई कि भाई आपकी जो स्थिति है वो दो वाली है और हमारे वो प्रत्याशी जिनको जमानत जब्त होके घर बैठना पड़ा उनकी बीस की है, दो और बीस का अंतर जो है रविंद्र सिंह भाटी और उनकी टीम को नागवार गुजरा और उन्होंने तय कर लिया कि चूलें हिला डालनी है और बाड़मेर में एक मजमा जमा दिया जबरदस्त। अब रविंद्र सिंह भाटी का आज का जो स्पीच रहा है उस पर बात करते हैं। आज आ, आपको हम बाड़मेर की सीट पे लगातार रूबरू रखेंगे। आपसे अपील है कि अगर आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक शेयर करें हमारे वीडियोस को और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अचरक जो है वो यहां सिंधी मुस्लिम समाज के नेता जो आए मौलाना अब्दुल करीम ने सबसे पहले कहा कि मंच पे एक ऐसे दृश्य देखा, कुछ लोग नाच रहे हैं, डांस में हमारी सिंधी संस्कृति की पहचान अचरक को लहरा रहे हैं। हमारे बुजुर्ग लीडर पूर्व मंत्री अमीन खान को दरकिनार किया गया है जो विदेश के सफर पर जाने के लिए रवाना हो गए, क्या उसके पीछे अचरक लहरा रहे हो? गोविंद सिंह डोटासरा पे एक ऐसी पॉलिटिकल गुगली डाली है, क्योंकि सिंधी मुसलमान समाज जो है वो बड़ी संख्या में, वहां दो तरह के मुसलमान हैं शिव सीट पे खास करके, अमीन खान वाले और एक दूसरे वाले, मतलब जिसको रिचुअल्स या आइडियोलॉजी या आइडेंटिफिकेशन के हिसाब से अपन अलग अलग मान सकते हैं। तो <clears throat> अब ये खेल ये हुआ है कि उनको पता है कि रविंद्र सिंह भाटी अगर सांसद बनते हैं तो शिव की सीट खाली होगी, तो अब मुस्लिम समुदाय द्वारा सीधे सीधे मंच पे समर्थन मुस्लिम समुदाय के कई नेताओं द्वारा, हालांकि अब तक कांग्रेस में मौजूद जो गाजी फकीर के बेटे हैं, जो पूर्व मंत्री रहे हैं साले मोहम्मद, वो क्या कहते हैं देखने वाली बात होगी। लेकिन उन्होंने जब मौलाना अब्दुल करीम ने कहा कि जब अमीन खान के पीछे अचरक लहराया है और समाज के लोग मायूस होकर मंच पे बैठे थे, जिनको आपने अच्छी तरह ठिकाना ठिकाने लगाया था, क्या उनके साथ डांस कर रहे हो? समझ नहीं आया, डांस समझ नहीं आया। मौलाना अब्दुल करीम बाड़मेर से बीजेपी अल्पसंख्यक मोर्चा के जिलाध्यक्ष रहे थे।
फिर वे अमीन खान के समर्थन में आए। अब उन्होंने निर्दलीय प्रत्याशी रविंद्र सिंह भाटी को समर्थन दिया है। अभी फिलहाल वो किसी पार्टी में नहीं है। और अब जब भाटी ने संबोधित किया तो उन्होंने गोविंद सिंह डोटासरा के डांस पे सवाल उठाए और तंज कसते हुए कहा कि आप नाच रहे हैं, सही कह रहे हो, चार तारीख को नाचने का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए पहले ही नाच लो। आदर्श स्टेडियम में नामांकन सभा को संबोधित करते हुए भाटी ने कहा कि इतना बड़ा लीडर है, लोगों को कोई अच्छा मैसेज देते, मंच पर ठुमका लगाकर क्या साबित करना चाहते हैं? जनप्रतिनिधि का काम है जनता की सेवा, अधिकार के लिए लड़ें, न कि मंच पर पवित्र अचरक लेकर नाचे। ये मालानी की धरती और तपोभूमि है जहां इतने वीर और संत हुए। आप युवाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं? अरे कुछ तो शर्म करो। रविंद्र सिंह भाटी जो कि किसी पे आरोप नहीं लगाते अब तक, लेकिन आज उनका जो स्पीच है जिसमें उन्होंने हरीश चौधरी पे भी कई निशाने साधे, हरीश चौधरी को उन्होंने आ, कई तरीके से टारगेट किया, जिसमें रिफाइनरी में जॉब्स, वहां कई तरह के माफिया पनपने, कई तरह के टैक्सेस की बात की, परिवारवाद की बात की, ठेकेदारी की बात की, तमाम चीजें जो है उन्होंने बाड़मेर के उस नब्ज को झंकृत करने का प्रयास किया जो अब तक खामोश थी। तमाम चीजें जो है उसको होते हुए अगर देखें आज की सभा में कि बाड़मेर के आदर्श स्टेडियम में उन्होंने रैली निकाली है, अहिंसा सर्किल, और ये होते बड़ा एक पहले रैली निकाली थी कल चार से पांच तक, और फिर रविंद्र सिंह भाटी ने पेपर लीक का मुद्दा उठाते कहा कि जिसे एसओजी ने पकड़ा था वो आपके साथ मंच पे बैठा था और आप कह रहे हैं युवाओं के लिए काम करेंगे, आप क्या साबित करना चाहते हो? आप सोच रहे हो हम नाच कर चले जाएंगे और युवा साथ हो जाएंगे, अब समय बदल जाएगा। तो कुल मिला के रविंद्र सिंह भाटी ने कई बातों में पॉलिटिकल मैच्योरिटी का परिचय दिया और उन्होंने कहा कि जैसे मोरिया बुला देंगे, एक शब्द चलता है कि भाई हम ये आपके जो मोर बुला देंगे, वैसे शेखावाटी में शब्द चलता है जो कि विधानसभा चुनाव में राजेंद्र राठौड़ के खिलाफ गोविंद सिंह डोटासरा ने उपयोग किया था। और उसके बाद रविंद्र सिंह भाटी ने कहा कि अलग अलग लोगों ने अलग अलग बातें की, कोई लोग तो मोरिया बनकर यहाँ पे नाच रहे थे, यानी मोर बनके नाच रहे थे। अब जनता तय कर इस बार तुम्हारा मोरिया बुला देंगे, ध्यान रखना। मेरे सामने बैठे भाई अकाल के थपेड़े खा के इतने मजबूत हो चुके हैं कि अच्छे अच्छों का मोरिया बुला चुके हैं। ऊंट वाला मामला जो है वो जब चर्चा हुई थी कि खिजोड़ो ऊंट वाला, तो भाटी के नामांकन समारोह में कई समर्थक ऊंट लेके भी पहुंचे। तो आपको याद होगा एक दिन पहले डोटासरा ने आदर्श स्टेडियम में डांस किया था और उमेदाराम बेनीवाल के समर्थन में उन्होंने बाबा रामदेव के गाने पे अचरक को हवा में घुमा के डांस किया था और विक्ट्री सिंबल दिखाया था। इस दौरान अशोक गहलोत भी मौजूद थे और नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली समेत कई कांग्रेस के नेता मौजूद थे। इनकी मौजूदगी को रविंद्र सिंह भाटी का यह जो डायलॉग और खास करके मुस्लिम वोटर्स, इनको ध्यान में रखते हुए क्या समीकरण बनते हैं सीधे तौर पे, क्योंकि उनका जो स्पीच है वो बड़ा एक अलग तरीके का गया है और आज की रैली में जिस तरह से भीड़ उमड़ी है, मामले को त्रिकोणीय बना दिया है। कई समाज संगठनों के नेताओं का संबोधन हुआ है जिन्होंने मंच से रविंद्र सिंह भाटी को समर्थन दे लेने, देने का ऐलान किया है, जिसमें यूथ मुस्लिम जिलाध्यक्ष उस्मान शेख कह रहे थे सौ काफिलों के साथ आए हैं, छत्तीस कौम के नेता है रविंद्र भाटी, ये वो उस्मान सेरा जो है वो शेरा शेख नहीं सॉरी, दो हज़ार नौ में जैसलमेर के कॉलेज छात्र संघ अध्यक्ष भी थे।
तो ये जो सारी चीजें हैं, क्या लगता है बाड़मेर जैसलमेर की सीट पे क्या माहौल बनेगा और उस माहौल का नतीजा क्या आएगा, आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आपको लगातार रूबरू रखेंगे बाड़मेर जैसलमेर के लोकसभा चुनाव से जुड़ी हुई स्थितियों पर। नमस्कार।